खुशी की बात है पटनारे अच्छी बात है घर वापसी है अच्छी बात है खुशी का बात है हम अपने तरफ से जो एसो एक पवगा लड़ू है जडूर बाटेंगे गरीब आदमी को नाम पर तो लालू जी अच्छे लीडर थे और है भी ते लिए बहुत खुशी के बात ह है कि लालू जी इन दिनों पटना आ रहे हैं गरीबों के मसिया हैं और शही में हैं नमिश्कार मेरा नाम फरत अपस है और आप देख रहे हैं एक न्यूस 34 इस वक्त हम गांधी मैदान गांधी मूर्ति के पास खड़े हैं बता दे अगर आज एटी सुप्रीमों के बात करे यानि कि लालू परसाद यारव इन दिनों पटना आने वाले हैं बताया जा रहा है कि आज के दिन वो पटना पधाने वाले हैं ऐसे में हम पटना वासियों से हम जानेंगे कि लालू परसाद यारव करीबन आठ नौ मन्द के बाद आने वाले हैं कितनी खुशी है कितने एक प्रदान करता हूं चलिए आर भी लोग हैं इनसे भी हम जानते हैं खुशी नहीं हो रही है क्यों लालू जी बहुत बड़े नेता रह चुके हैं बिहार वासियों के लिए काम कर चुके हैं किया काम किया है अध्याय जाता हैं उनको गरीबों के मसीहा कहा जाता है गरीबों के लिए वो थे यह सब मिडिया लालू कहते हैं अच्छा यानि आप खुश है की नहीं को सहां किस बात के लिए लालू जी इन दिनों पटना आ रहे हैं क्या कह जेँगे बहुत खुशी के बात है कि लालू ज इन दिनों पटना आ रहे हैं गरीबों के मसिया हैं और शही में हैं क्योंकि जो भी जनता को राह चलने का अकल नहीं था उसको लालू यादों ने राश्ता दिखाया और गरीब को बहुत मदद किया है ऐसा कोई नेता नहोगा अना है इलेक्शन भी अभी करीब आने वाला है चिनाओ तो क्या लगता है अब राजनितिक में थोड़ा सा बदलाव आएगा आप भी सकता है उनका लड़का के बलोलत आप बदाईए क्या कहिएगा लालू जादव ने पटना रहा है बहुत फुसी का बात है हम अपने तरफ से जो एक पवगा लड़ू है जडूर बाटेंगे गरीब आदमी को नाम पर ने कीलो दू कीलो बांट पाएंगे लेकिन पावर जडूर बाटेंगे और लालू जादव ऐसा नेता बिहार में जो है सो कोई नहीं है कोई नहीं है एक पीस भी नहीं है लालू जादव ऐसा नेता लालू जादव है लाल है उसके बाद जो ऐसो लालू जादव ने गांधी मैदान में जब भासन दिया था पूरा गर्मी का च्छा इतम धूप थ पूरा धूप था हम लोग बेचते थे तो बोला कि एदम सब प्रब्लिक पकड़ रहा था पेंड पकड़ रहा था लालू जी ने बोला था कि क्या काया भाग रहे हैं घबड़ा रहे हैं जानता मेरा सब भाग रहा है रुकी आपको गर्मी आगया है थोड़ा सा गुलाब का जल हम बिरवा देते हैं कहां से मालिक ने दर्शन हो गया कि 10 मिनट के लिए थोड़ा फूही आ गया क्या नाम है आपका परकास यादव है चलिए परकास यादव जी कह रहे हैं कि वह इतने जादा खूश है कि लालू जी अब पटना वापस आरे इस खूशी में जो है मिठ परकास यादमी है और राजनितिक में तुव अपना चासू लिखी दी है उपर वाले से कामना करते हैं कि उसका सीट बरकरार रहे बार बार वह अपना सत्तों में आते रहे और अपना धाग से वह जित हासिल करते रहे जो कि जनता का भलाई हो छेलिये और क्या कईए को चेटरा जी घर आहरे हैं क्योंने कुछ लोग बोलते है कि लाणु जी है जो आज यह रेहलवे के बडली मत रेहलिवे में काम देने के बदली जमीन लेते थे यह सब के मामले में हमको कोई जानकारी आपके हिसाब से क्या लगता है कैसे इसके बारे में हम कुछ नहीं बोले ठीक है बरिया है वेटरन लीडर है वो पतना आ रहे हैं तो अच्छी बात तो अगर क्या लालू जी एक तरफ नितिज जी द कि अपनी खुसी है सब के लिए लालू जी के वीपरसं सक हैं इनके वीपरसं सक अगर हम बात करें दोनों मेंसे सबसे बहतरी इन कॉन लीडर है तो क्या खा़ेंगे के लालू जी अच्छे है इसलिए अच्छे हैं क्योंकि नालू जी उस दशक के है जब कुछ ऐसे तबग Sig को समाज में कुछ अधिकार दिला है जब वह एक हस्य पत तो लालू जी अच्छे लीडर थे और है भी तो आपने देखा लोगों का क्या कुछ कहना है लालू जी की आज जो है पटना वापसी हो रही है जिसको लेकर पटना वासे काफी खुश है और काफी ज्यादा जो प्राट के लिए काम ना कर रहे हैं ऐसे खबरों के लिए बने हैं हमारे चैनल एक न्यूस्ट्रेटिफोर के साथ मैं हूं फरत अपसाब पटना